जेहिंद फ्रेंड्स, once again you are welcome to Mission Air Force तो दोस्तो इस वीडियो में यहां पे हम Indian Coast Card जी हां दोस्तो जैसे कि आप सभी को पता है कि Indian Coast Card का भई notification आ चुका है और इस notification में आपके Coast Card GD यानि कि General Duty DB Domestic Branch तता यांद्रिक चोकि Technical है इन सभी के लिए यहां पे vacancies आई हैं तो इस वीडियो में बात करेंगे कि इन सभी जो vacancies हैं GD, DB तता यांद्रिक इनमें काम क्या होता यानि कि work क्या है अलग-अलग काम है सभी का यहां पे बताएंगे ताकि आप apply करने से पहले विचार करके apply करें कि कौन से जोब आपके लिए अच्छी रहेगी कौन सा काम आपके लिए बैटर रहेगा तो इंडियन कोस्ट काड की वेकन से आ चुके हैं जिसमें कि 2 जुलाई से आपके 16 जुलाई तक form फील किये जाएंगे तो चले दोस्तों देखते हैं आपके यहां पे लेकिन उससे पहले कुछ eligibility criteria है वो भी देख लेते हैं तो देखें तो जीडी है यानि कि general duty उसके लिए आपको 12th pass होना चाहिए with PCM यानि physics और math आपके पास होनी चाहिए यदि बात करें DB की यानि कि domestic branch ये तो इसके लिए आपको only 10th pass होना चाहिए यदि आप 10th pass हैं तो domestic branch के लिए apply कर सकते हैं उसके बाद बात करें तो यान्त्रिक आता है तो यान्त्रिक के लिए आपके पास 10th के साथ साथ कोई भी यहाँ पर technical diploma होना चाहिए engineering का या तो ITI हो या कोई भी इसके equivalent कोई भी यहाँ पर diploma आपके पास technical में, electrical में, mechanical में यहाँ पर होना चाहिए तो चलिए अब बात कर लेते हैं work की कि किस branch में आपको कौन सा work करना पड़ता है तो friends सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे नाविक GD की यानि की general duty की जिसमें के आपके 12th में PCM मांगा गया है तो general duty की बात करते हैं नाविक cost guard की तो देखे दोस्तों इसमें आपका क्याम जो work होता है manually security का काम होता है जी हैं दोस्तों आपको यहाँ पर जो भी cost है यानि coastal area है इंडिया का इन सभी की तो रखवाली करनी ही है जो भी coastal area है तटिये इलाका है इसी के साथ आपका जो काम है वो complete यहाँ पर security का work है और उसमें आपको जो pirates होते हैं यानि कि समुदरी लुटे रहे उन पे भी ध्यान रखना है तटा इसी के साथ जो merchant navy होती है उनको भी आप यहाँ पर backup देते हो supply देते हो और यहाँ पर आपका काम होता है उनकी भी security करना इसी के साथ आपका यहाँ पर जितने भी island होते हैं और जितने भी यहाँ पर कृतिम coastal area है उन सभी की यहाँ पर security है वो सभी जो maintain करते हो वो यहाँ पर coast guard GDN की general duty वाला यहाँ पर candidate करता है तो मुखे रूप से जो काम होता है वो security का काम होता है हर प्रकार की यहाँ पर security यह करते हैं क्या Indian coast guard में जो general duty वाले होते हैं यह करते हैं उसके बाद बात करते हैं coast guard DB यानि कि domestic branch तो domestic branch की यहाँ पर बात करते हैं किसके बाद coast guard general duty के वाल तो देखें जैसे कि domestic branch में आपके पास 10th होना अनिवारिय है यानि यदि आप 10th pass है तो इसमें apply कर सकते हो तो देखें दोस्तों जैसे कि नीवी में MR की vacancy आती है 10th pass के बाद metric pass उसी प्रकार से coast guard में क्या है coast guard में हैं यहाँ पर DB domestic branch तो इसमें काम क्या होता है आपका यहाँ पर इसमें जो काम होता है वो आपका भई कुक का और इस्टेवर्ड का यानि खाना बनाना और खाना जो है सारू करना यह काम आपका यहाँ पर होता है और खाने के लिए यहाँ पर मैं बता दूँ वेज औ आपको बनाना पड़ता है तो यदि आप भई वेजिटीरियन हो तो सोच समझ की फॉम फिल कीजेगा कि यदि आप ये काम कर सकते हो फ्यूचर में तो फिर आपके लिए यहां पे कोई बॉन्डेशन नहीं है तो चलिए दोस्तों ये था डीबी का डॉमेश्टिक ब्रांच का यानि यहां पे काम होता है आपका कुक का और इस्टिवर्ड का खाना बनाना है परोसना है और यहां पर साप सपाई मेंटेन करनी है किचन वगेरा जो भी वहां पे मैस है उसमें उसके बाद बात करते हैं आपका यहां पर यांत्रिक का जियां दोस्तों जो यांत्रिक होता क्या है जो अम्यनिसण्स है गोला बारूद हैं उन सभी का स्थ हैं उस सभी का ध्यान रकना सप्लाई है उसका ध्यान रकना पहले इसी के साथ ना भी टेक्निकल वर्क होता हैं काम के दोरान उन सभी को यहां पर उन्हीं के यॉल settryg होते हैं इनी के अंडर में ये काम होता है तो चलि इस वीडियो में यहां mem 1957 नीक ही कोसिस की है कि नाविक में जनेरल ड्यूटी रहे ऑपको किस पोष्ट के लिए अप्लस रहेगा तो आप चूज कर सकती हो आसानी से कौण काम आपके लिए अच्छा है और किसे के लिए हो न ज्याइश्टक में विडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ल् geared करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ सेयर भी करना ताकि अपने के साथ अभर करने से पहले वह भी